Asalam-u-alaikum lovely parents, welcome to Mumzee Talks. आज की वीडियो में हम बात करेंगे about how to get rid of feeding bottles. अगर आपका बेबी 2.5 ईयर्स से अबाव है, जैसे 3 इयर्स है, 4 ईयर है या 5 ईयर है, और आप परेशान हो कि फीडिंग बॉटल छूट ही नहीं रही है तो क्या करें, तो ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो आप देखिए एंड तक और आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे आएंगे आज के वीडियो में। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए ताकि मैं और पेरेंटिंग के इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लेकर आऊँ और आप वो देख पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फीडिंग बॉटल्स का बेबीज के साथ बहुत पुराना रिश्ता होता है। वो फीड करते हैं दूध उसमें और उससे यूज्ड हो जाते हैं, लेकिन all good things come to an end और एक टाइम ऐसा आता है कि हम उन्हें कहते हैं कि अब आपका ये फेज ओवर हो चुका है, अब आप फीडिंग बॉटल यूज नहीं करेंगे। This can be really traumatic for babies, they can be fussy, they can be cranky और आपके लिए भी ओवरऑल बहुत स्ट्रेसफुल हो सकता है कि आफ्टर ऑल ये आदत छुड़ाए तो छुड़ाए कैसे। बहुत मुश्किल भी होता है, कुछ लोगों के लिए बहुत ईजी हो जाता है। बट आज की वीडियो में मैं आपके साथ दो ऐसे तरीके शेयर करूंगी जिन्हें यूज करके आप अपने बेबी की फीडिंग बॉटल छुड़ा सकते हैं। तो इससे पहले मैं आपको एक चीज बताऊंगी कि जब भी आप अपने बेबी की फीडिंग बॉटल छुड़ाएं तो आपको मेक श्योर होना कि आपका बेबी कंप्लीटली सॉलिड्स पर आ चुका हो और बेबी अपनी सॉलिड डाइट अच्छे से लेते हो। मतलब यूजुअली क्या होता है, जब baby feeder से दूध पीते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि वाओ बेबी ने तो सारी फीडिंग कंप्लीट कर ली, मतलब सारा दूध पी लिया उसने, अच्छे से दूध पी लिया, इतना सारा दूध पी लिया है, वाओ। लेकिन आपको पता है जैसे ही आप फीडर उनसे छीन लेंगे, मतलब आप उनसे फीडिंग बॉटल के थ्रू देना दूध का बंद कर देंगे तो वो दूध पीना स्टॉप कर देंगे। ऐसा भी हो सकता है, कई कई केसेस में ऐसा नहीं होता, बट मोस्टली baby feeder से दूध इसलिए पीते हैं not because they like the milk but because they are used to the nipple. Yes, उनकी जो नेचुरल टेंडेंसी है बच्चों की सकिंग की, उस वजह से baby feeder से दूध पीना पसंद करते हैं। And once you stop giving them milk from the feeding bottle, वो दूध को पसंद नहीं करेंगे। ऐसा मोस्ट ऑफ द केसेस में देखा गया है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप फीडिंग बॉटल छुड़ाने के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको एक तो ध्यान में रखना है कि बेबी सॉलिड्स अच्छे से ले रहा हो ताकि उन्हें कोई डेफिशिएंसी ना हो, और दूध के अलावा बाकी डेयरी प्रोडक्ट्स वो ले रहे हों, जैसे कि वो चीज़ ले रहे हों, पनीर, टोफू, वो योगर्ट, दही, ये सब ले रहे हों। इसके अलावा ग्रीन वेजिटेबल्स जैसे ब्रोकली, स्पिनच, इनमें भी कैल्शियम बहुत अच्छी क्वांटिटी में है। इसके अलावा कैल्शियम रिच फूड वो ले रहे हो, तो ताकि अगर वो दूध ना पिए तो इट्स ओके, उनकी कैल्शियम रिक्वायरमेंट पूरी हो रही होगी। और इससे पहले कि आप फीडिंग बॉटल छुड़ाएं, आपको खुद को मेंटली, इमोशनली और फिजिकली प्रिपेयर होना पड़ेगा। मेंटली आपको कम से कम चार से पाँच दिन के लिए आपको कोई स्ट्रेस ना हो, ऐसा एक टाइम पीरियड चुनना है जब आपको कुछ ऐसी सिचुएशन ना हो घर में, कई बार होता है ताकि आप बच्चे से हटकर ध्यान कहीं और जाए। फिजिकली भी आप स्ट्रेसफुल ना हो, आपका कोई ऐसा घर में सिचुएशन या कोई काम ना हो ऐसा कि आपको उसकी तरफ ध्यान डाइवर्ट हो जाए। और इसी तरह इमोशनली भी आप प्रिपेयर हो, मतलब जब आप बच्चे की फीडिंग बॉटल छुड़ाएं तो अगर वो क्रैंकी हो जाए, you know फसी हो जाए, तो आप बहुत स्ट्रांग हो इमोशनली, उसका कोई असर आपके ऊपर यूजुअली ना हो, क्योंकि आप इमोशनली प्रिपेयर्ड होने चाहिए कि यस मुझे इसकी बॉटल छुड़ानी है तो छुड़ानी है। ये तीनों फैक्टर्स जब आपके होंगे तो आप प्रिपेयर होंगे बच्चे की फीडिंग बॉटल छुड़ाने के लिए। और जब ये तीनों क्राइटेरियाज मेट होंगे प्लस बेबी भी प्रिपेयर होगा फीडिंग बॉटल छुड़ाने के लिए, तब आप वो एक टाइम तय करिए, मतलब ऐसे चार से पाँच दिन एक सिलेक्ट करिए जिस ड्यूरेशन में आप ये प्रोसेस स्टार्ट करोगे। और अब हम चलते हैं वो दो मेथड्स जिनको अप्लाई करके आप अपने बेबी की फीडिंग बॉटल छुड़ा सकते हैं। पहला मेथड है द कोल्ड टर्की मेथड. हाँ, जैसा ही नाम सजेस्ट करता है, मतलब इसको सुनते ही हमें समझ आ जाता है, मतलब कि आपको बिल्कुल कोल्ड बिहेवियर करना है और बिल्कुल आपको स्ट्रिक्ट रहना है कि मतलब बच्चा कुछ भी करे आपके ऊपर उसका कोई असर नहीं होने वाला है। ये सबसे टफ मेथड है मगर सबसे क्विकेस्ट है। इस मेथड को यूज़ करने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी, अगर आपका बेबी थ्री इयर्स से अबाव है और वो फीडिंग बॉटल नहीं छोड़ रहा है, तब आप ये मेथड यूज़ करें, क्योंकि अगर आपका बेबी उससे कम एज में है तो आप हमारा दूसरा प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं जो मैं आपको अभी बताऊंगी। तो कोल्ड टर्की मेथड में क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको घर में जितनी भी फीडिंग बॉटल्स है सब उठा के डिस्कार्ड कर दी है, मतलब फेंक देनी है। घर में कोई फीडिंग बॉटल नहीं होनी चाहिए। मतलब ये as it is a very strict method and the quickest. आपको जब घर में कोई बॉटल ही नहीं होगी तो बच्चा अगर फीडिंग बॉटल मांगेगा भी तो ना तो आप मजबूर होंगे और बेबी भी अगर बॉटल ढूंढेगा तो उसको बॉटल दिखेगी ही नहीं। तो मतलब बॉटल भूलने के लिए बहुत जल्दी हो जाएगी, मतलब बहुत क्विकली ये असर करेगा ये मेथड। हमारा दूसरा मेथड है ग्रेजुअल प्रोसेस जो है, जो कि मैंने यूज़ किया था अपनी डॉटर के लिए। इसमें क्या होता है कि अगर आपका बेबी एक साल से लेकर ढाई साल की एज के बीच में है तब आप ये मेथड यूज़ करें। यूजुअली इसमें क्या होता है कि आप धीरे धीरे करके बच्चों से फीडिंग बॉटल छीनते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे केस में मैं जब मेरी डॉटर सॉलिड्स पर आ गई थी उसके बाद चार टाइम में उसको दूध देती थी फीडिंग बॉटल से, जैसे मॉर्निंग के टाइम पर, जैसे आफ्टरनून में, इवनिंग में और रात को सोने से पहले। इसमें सबसे पहले मैंने इवनिंग का जो टाइम था उसमें मैंने फीडिंग बॉटल हटा दी। वो बहुत ही क्विक हुआ और बहुत ही उसमें मुझे बिल्कुल कोई परेशानी नहीं हुई, क्योंकि यूजुअली उस टाइम में बच्चे या तो खेलने में इन्वॉल्व होती है या फिर वो उसको मैं कुछ ना कुछ स्नैकिंग देती थी करने को, तो इस वजह से उसको याद भी नहीं रहा कि कब उससे फीडिंग बॉटल छूट गई उस टाइम के लिए। फिर दूसरा मेरा जो था वो मैंने मॉर्निंग में फीडिंग बॉटल बंद कर दी। उसमें मैं मॉर्निंग में उठते ही उसको खेलने में या कलरफुल ब्रेकफास्ट सामने रखकर उसमें इन्वॉल्व कर देती थी और वो भी मेरे लिए बहुत इजी था हुआ। सबसे चैलेंजिंग मेरे लिए था आफ्टरनून में और रात के वक्त, क्योंकि आफ्टरनून नैप से पहले usually she used to demand milk और सेम रात के वक्त भी था। तो इसमें मैंने सबसे पहले टारगेट किया दोपहर का टाइम, आफ्टरनून का टाइम। उसमें मैंने क्या किया, उसको ग्लास इंट्रोड्यूस किया। सबसे पहले मैंने उसे ग्लास में मिल्क ऑफर किया। यूजुअली क्या होता है, इस प्रोसेस को फॉलो करने से पहले हम जैसे ही घर में कोई लोग पानी या कुछ जूस पीते हैं ग्लास में, तो हम अपनी बेबी को इन्वॉल्व करते थे उसमें कि देखिए हम ग्लास में पानी पीते हैं। वो ग्लास से काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट थी, उसने ग्लास में थोड़ा थोड़ा पानी पीना स्टार्ट कर दिया था। तो she wanted to have water in और juice in glass just like others have. तो इसलिए जब मैंने उसे दिन में दूध ग्लास में दिया तो वो पहले पहले बहुत खुश हुई, उसने दूध टेस्ट किया। लेकिन एज I told you, क्योंकि बच्चे सकिंग की वजह से दूध पीते, जब उसने दूध इसमें ग्लास में ट्राई किया तो पहले तो बड़ी एक्साइटेड थी, लेकिन धीरे धीरे उसकी वो एक्साइटमेंट कम हो गई और उसने दूध पीना बंद कर दिया। बट it was okay. फिर मैं उसको थोड़ा ही थोड़ा दूध देती थी, कभी मैं स्ट्रॉ कप में डाल के देती थी और कभी मैं ऐसे ही कभी कभी चम्मच से देती थी। बट I made sure कि दोपहर के टाइम पर उसको मैं कप में ही दूध दूँ। इस तरह से दोपहर में वो यूज्ड हो गई कप में पीने के लिए। तो ये मेथड हो गई किस तरह से तीन टाइम मैंने बेबी का फीडिंग बॉटल छुड़वा दिया। अब आपके साथ मैं एक बात शेयर करना चाहूँगी कि बच्चे अगर एक साल से अबव हैं तब आप कप में देना उन्हें दूध स्टार्ट करिए। जितना जल्दी करेंगे उतना इजी होगा। अब हमारा चैलेंज है सोने के वक्त। सोने के वक्त मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपका बेबी भी सोने से पहले दूध पीता है फीडिंग बॉटल में, तो पहले धीरे धीरे आप उसकी फीडिंग बॉटल का जो ड्यूरेशन है वो आप खाने के डिनर के बाद थोड़ी देर बाद सेट करिए। मतलब इमीडिएटली ऐसा नहीं हो कि वो फीडिंग बॉटल से ले और सो जाए। उससे क्या है, वो अटैच हो जाता है नींद के साथ। मतलब जब भी नींद के साथ आपकी फीडिंग बॉटल आप उसे एसोसिएट करते हैं, तब बच्चा जब भी सोएगा तो फीडिंग बॉटल मांगेगा। तो इसीलिए डिनर के आधे घंटे के बाद मैं सजेस्ट करूंगी आप बच्चे को दूध ग्लास में ऑफर करिए। पहले तो आप फीडिंग बॉटल में ही दो, उसके बाद आप उसको धीरे धीरे किसी और एक्टिविटी में इन्वॉल्व करके बेड पे लेकर आओ, फिर आप उसको स्टोरीज में इन्वॉल्व करो, करते करते आप उसको सुला दो। कि इससे क्या होगा कि बच्चा और बच्चे का नींद और दूध की बॉटल से जो कनेक्शन है वो टूट जाएगा। Once the connection is stopped, उसके बाद आप ग्लास ऑफर करो रात के टाइम पर, सेम टाइम में, मतलब डिनर के आधे घंटे के बाद आप ग्लास में उसको दूध दो। उसके बाद सेम एक्टिविटी फॉलो होगी एज रूटीन, क्योंकि बच्चे मोस्टली रूटीन फॉलो करते हैं। इस तरह से आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा रात के टाइम भी फीडिंग बॉटल से छुटकारा पाने के लिए। तो ये हमारे दो मेथड्स हुए जिनके थ्रू आप बच्चों से फीडिंग बॉटल छुड़ा सकते हैं। और एक बात का ध्यान रखना कि जब आपका बेबी पूरी तरह से सॉलिड्स पर आ चुका हो, मतलब एक साल से अबाव हो और अच्छे से वो डाइट ले रहा हो सॉलिड, तो 200 ml का दूध काफ़ी है। इसके अलावा आपको और डेयरी प्रोडक्ट्स बच्चे को देने हैं, जैसे कि चीज़ हो गया, पनीर, कर्ड, ये सारी चीज़ें बच्चे को दें और लीफी वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स दें, ताकि उनका एक बैलेंस रहे। सिर्फ दूध से ही ना कैल्शियम मिले बल्कि बाकी चीज़ों से भी उसे कैल्शियम मिले। तो ये था मेरा वीडियो आज का कि how to get rid of feeding bottles. अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो या आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, ताकि मैं और पेरेंटिंग की इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ। तो मिलती हूँ मैं आपसे बहुत जल्दी एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।